हेलो दोस्तों, राधे राधे, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। देखिए आज मैं फिर से नई वीडियो मैं लेके आया हूँ आपको और दिखाऊंगा अभी सब्जियाँ, हमारी organic सब्जियाँ। अभी तो ये देखो अमरूद का पेड़, तो वीडियो को पूरा देखना एंड तक, तब पता चलेगा क्या क्या सब्जियाँ हैं, organic सब्जियाँ बिना खाद की और बिना दवाई की। तो ये देखिए हमारा अमरूद का पेड़, तो अभी दिखाता हूँ अमरूद का पेड़ पहले, फिर सब्जियाँ दिखाऊंगा आपको। शुरुआत यहाँ से करते हैं तुलसी माता से। ये अमरूद के पेड़ के यहाँ पे है ना तुलसी जी लगा रखी है हमने, और ये है हमारा अमरूद का पेड़, बहुत बड़ा। ये देखो ये रहा ऊपर तक। तो इसके ना अभी अमरूद ख़त्म हो गए, बरसात में अमरूद आए थे बहुत सारे, लेकिन है ना जल्दी ख़त्म हो गए वो, पानी की वजह से ना जल्दी पक के थोड़े दिनों में ख़त्म हो गए। और अभी है ना नए फूल आने लग गए, तो वो दिख नहीं रहे अभी, ऊपर ऊपर आए। देखो नीचे है ना फूल की पत्तियां तो रही है, देखो ये वाइट वाइट सी है ना, ये सब फूल की पत्तियां हैं। अब फूल मेरे को दिख नहीं रहे कहाँ पे आए हैं फूल, तो देखे देखते हैं कहाँ पे हैं फूल। ऊपर चढ़ के देखे अभी तक नहीं दिखे, ऊपर ही ऊपर होंगे शायद। मेरे को अभी तक एक फूल भी नहीं दिखा। देखे ढूंढते हैं फूलों को, कहीं तो आए होंगे जब भी तो पत्तियां और ये नीचे। ऐसे ऐसा तो ये नहीं ऊपर से बरस रहे हैं फूल। देखे अभी तक नहीं दिखे यार। गोट दिख गए मेरे को, ये देखिए, ये देखो ये आ रहे हैं गोट। फिर इनके बनेंगे फूल, फिर बनेंगे अमरूद। तो फूल तो नहीं दिखे लेकिन गोट ज़रूर दिख गए जिसके अमरूद बनेंगे वह। मैं हूँ अमरूद के पेड़ के ऊपर, तो अभी ना इसके फूल शुरू हो गए। तो अभी ना बरसात निकलते ही अमरूद बनने शुरू हो जाएंगे, फिर सर्दी में आएंगे पकेंगे। सर्दी में, सर्दी में तो कम कम पकते हैं, अभी की तरह नहीं पकते। अभी तो है ना सारे एक साथ ही पक गए। ये देखो मैं हूँ अमरूद के पेड़ के ऊपर। अभी तो सारे है ना दस पाँच दिन में ख़त्म हो गए। और बर सर्दी में तो है ना दो दो चार चार पकते हैं, पूरे एक साथ नहीं पकते। तो अभी तो है ना पूरे अमरूद ख़त्म हो गए, नए फूल आने लग गए, फिर आएंगे नए अमरूद। तो अब मैं ले चलता हूँ आपको सब्जियों की तरह, जो मैंने अभी तक आपको एक भी वीडियो में नहीं दिखाई। तो अभी देखना क्या क्या सब्जियाँ लगी हुई है। ये मैं कूद गया ऊपर अमरूद से।
सब्जियों की शुरुआत करते हैं फूलों से। ये सदाफुली का पौधा है हमारा, जो बिना पानी के चलता है। मैंने गर्मी में ना इसमें एक भी बूंद पानी नहीं डाला था, लेकिन ये सूखा नहीं है, फूल आने लग गए अभी बरसात में वापस। अभी ना कचरा हो रहा है तो मैं इसको हटाऊंगा कचरे को। ये देखिए हमारा ये ये वाली बेल, तो बताओ ये कौन सी बेल है, कमेंट्स करके बताना, नहीं तो मैं ही बता देता हूँ। ये पान नहीं है, खाने वाला पान नहीं है, दिख वैसी रही है पान की तरह, लेकिन पान नहीं है ये। ये है सांप की बेल, इससे ना सांप नहीं आते। इसके देखो इसके भी फूल आते हैं, तो अभी तो आने नहीं लगे, बहुत बड़ी है ये। ये देखो इसने तो है ना मेरा पौधा ही निकाल दिया मिट्टी से। ये देखो ऐसे जकड़ लिया पौधे को, लगा दिया मैंने वापस निकाल के। ये देखो ऐसी छागी जैसे वो पान है ना, खाने के पान आते हैं उसकी तरह। और इसके ये आते हैं बीज, ये देखो ये रे गोल गोल शंकर भगवान की पिंड की तरह आते हैं। ये देखो इधर आ रहे हैं बहुत सारे। तो इसको है ना एक बार लगाते हैं ना तो अपने आप उग जाती है। बस एक बार लगा दो जमी के अंदर, फिर बरसात आएगी ना तो अपने आप निकले आएगी ये। बार बार लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती इसको। ये देखिए कैसी सुंदर लग रही है, इसके पत्ते अच्छे लग रहे हैं पान की तरह। देखो बहुत सारे बीज आ गए इसके, अभी छोटे हैं तो ये ना शंकर भगवान की पिंड की तरह हो जाते हैं। मुझे भी किसी ने दिए थे तो मैंने पहले भगवान के यहाँ रख दिए, लेकिन बरसात आए ना तो इसमें से अपने आप ऐसे ऐसे निकले आई ऐसी वाली बेल, तो फिर मैंने मिट्टी में लगा दिया। तो फिर मिट्टी में ना एक कंद की तरह हो जाता है बहुत बड़ा। और ये इधर है हमारी तल्ली और कचरा, इधर गिलकी, और ये इधर है हमारा कद्दू जो मैंने आज तक आपको किसी भी वीडियो में नहीं दिखाया। ये देखो, और इसके आ रहा है फूल, ये देखो अभी मेल फूल है, फीमेल नहीं आए, सारे मेल ही मेल है। देखो आने लग गए। उधर है लौकी, और फिर ये है हमारी अरहर दाल बनती है, इसी में मक्का, उधर खीरा और चौलाई सभी है। और ये देखो मैंने पट्टियों के बीच में भी लगा रखी है, ये देखो इधर चोल इधर भी है, और इधर है गिलकी। तो गिलकी तो आने लग गई हमारे, दिखाता हूँ अभी कहाँ पे आई। ये देखो ये रही एक गिलकी, एक वो रही उसके पास छोटी सी, एक ये रही। तो गिलकी तो आने लग गई, गिलकी हो गई बड़ी वाली। और इधर है कचरा, ये देखो एक कौवा बोलने लग गया इधर मेरे पीछे। और ये इधर करेले हैं हमारे, तो मैं इनके लिए झाड़ लेके आया हूँ, तो इस पे लगा दूंगा इनको। तो अभी कचरा निकालते हैं। दोस्तों हमने कचरा भी पाड़ लिया, देखो करेले साफ हो गए। ये देखो कचरे के ढेर लग गए, इधर भी देखो। और ये है ना, मैंने ना करेले के झाड़ गाड़ दिए ताकि ये इस पे छा जाए। ये देखो एक करेला भी आ गया छोटा सा, तो इस पे छा जाएंगे ना तो ख़राब नहीं होंगे करेले, अच्छे से छा जाएंगे। और ये देखो गिलकी के तो इधर है ना पत्थर पे आ गए, बहुत सारे इधर पत्थर पड़े हुए हैं ना हमारे, तो यहाँ पे आ गए। और इधर कद्दू का इधर है, इधर कम जगह है फैलने की, और उधर ही लौकी उग गया है, इधर नहीं उगे, इधर उग थे ना तो इधर बढ़िया जगह है छाने की, इनके फैलने की, लेकिन इधर नहीं उगे। ये देखो इधर कचरा है, तो ये तो अभी गीला है ना तो निकल नहीं रहा। और ये देखो हमारे एक गिलकी आ गई यहाँ पे छोटी सी, और एक ही यहाँ पे आ गई। तो अब गिलकी आना शुरू हो गई। तो ये देखो बहुत सारी आएगी, आएगी जब। और ये इसके भी है ना, ये तो गिलकी है, इसके रोग लग गया, ये तेरू थी वदारी वाली, लेकिन रोग लग गया। और ये हमने इधर का कचरा इधर इधर का किया है, अभी उधर का नहीं किया। और थैली में है ना हमने सब्जी भी रख ली, इसकी है ना सब्जी बनती है कुणीजरा है, तो इसकी सब्जी खड़ी भी बनती है और सूखी वाली भी बनती है, जो बहुत अच्छी लगती है। और ये देखो हमारा कद्दू, इसके ना अभी कद्दू वाले फूल नहीं आए, दूसरे दूसरे फूल है सारे, जाने कब आएगा, बड़ा तो हो गया। उधर लौकी है, और ये दो चार मक्का के पेड़ है, तो इसमें हमने ना वो चूल्हे की फली लगा रखी है, बीन्स, जो इस पे घूम घूम पे इस पे चढ़ जाएगी। और उधर देखो कोने में वह है हमारी खीरा, खीरा है। और इधर अभी कचरा इधर का साफ नहीं किया हमने, गीला ज़्यादा है ना। और ये देखो मेरी दादी भी है जो कचरा निकाल रही है। तो ये निकाल लिया, अब इसको है ना हम टप में भर के गाय भैंसों को डाल देंगे। तो मैं टप लेके आया हूँ, तो उसमें डाल देंगे। हाँ ये देखिए अब इस पे करेले छा जाएंगे इन झाड़ों पे, तो अच्छे हो जाएंगे ऐसे। और अब हम भरेंगे इनको टप में। इसके साथ मिट्टी भी है ना जो वहाँ खलियान में डाल देंगे तो वहीं खा लेगी गाय भैंसे। ये देखो सब्जी वाला आ गया, माइक बज रहा है सब्जी वाले के, माइक लगा रखा है उसने, तो ऐसे चिल्लाना नहीं पड़ता उसको, <laughs> नहीं तो बहुत तेज चिल्लाता है वो। ये देखो भर गया टब, तो इसको लेके चलेंगे हम और डाल देंगे। ये देखो ये बेल अच्छी लगी मुझे तो, पान की तरह पत्ते वाली, बहुत सुंदर है। इसके बीज भी आने लग गए। ये देखो बहुत अच्छी है। ये देखो देखो दोस्तों, मेरी दादी आपसे कुछ बोलना चाह रही है।
भैया हमारी वीडियो को बहुत बहुत देखना, जल्दी जल्दी।
हाँ, सब्सक्राइब करना और शेयर करना।
सब्सक्राइब करना और जल्दी शेयर करना।
ऐसे बोल रही है, हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और एंड तक देखना। तो वो हम हाड़ौती से है ना, तो हाड़ौती भी बोलती है, हिंदी कम बोलनी आती है ना, लेकिन बोल ली उन्होंने, कैसी भी बोली बोल ली। अब हम चलते हैं इस टब को लेके गाय भैंसों को डालने। दोस्तों मैं कचरा लेके आया था ना, तो हमारी गायों को भैंसों को डाल दिया। तो अभी कीचड़ हो रहा है यहाँ पे, बरसात आई थी ना इसलिए। ये देखो खाने लग गई, ऐसा कीचड़ है गजब का। उधर तो उन्होंने ना भैंसों ने स्विमिंग पूल बना रखा है, देखो कैसा क्रीम पाउडर लगा रखा है इन्होंने, ये देखो। और ये हमने बांध रखी है, ये दूध देती है ना इसलिए ना इसको बांधते नहीं तो नहीं लाना पड़ता है रोजाना। ये देखो मेरे को तो खड़ने में डला ही, देखो भैंस ने पूछ ही लाए ना, छींटे लग गए मेरे। ये देखो खा रही है सारी। और इधर है स्विमिंग पूल इनका। तो दोस्तों डाल दिया मैंने कचरा, और ये देखो खा रही है सारी के सारी, टब खाली हो गया हमारा। और है ना इस वाली भैंस ने ना मेरे छींटे लगा दिए, ये पूंछ कीचड़ में बन रही है ना, तो पूंछ ही लाए ना तो मेरे मुंह पे कीचड़ आ गया पूरा, ऐसा कीचड़ कर रखा है इन्होंने, बैठ जाती है कीचड़ में। देखो मेरे पीछे स्विमिंग पूल भी बना रखा है इन्होंने, क्रीम पाउडर वाला। तो ये देखो खा रही है सबके, हमने टोकरियाँ बांध रखी है तो वो बज रही है। और उधर से वह दूसरी भैंस उधर बंध रही है ना दूसरों के बाड़े में, तो वह उसको इनको चारा डाला ना तो वो भी खाने के लिए बोल रही है। दोस्तों हम आ गए हमारे दूसरे वाले खलियान में, जहाँ पर सब्जियाँ लगी है। तो यहाँ पर है ना सब्जियाँ भी बड़ी बड़ी हो गई, लेकिन मैं अभी आज आपको नहीं दिखाऊंगा, कल बनाऊंगा सब्जियों की वीडियो। आज की वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। राधे राधे।